गुड मॉर्निंग क्लास इलेवेंथ हमने पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की लास्ट वीडियो में पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की विशेषताएँ करी थी और कीमत निर्धारण देखा था। ये आपको ग्राफ दिख रहा होगा। इसमें ये मेंशन है कि industry is a price maker and firm is a price taker. Industry उद्योग कीमत निर्धारण करती है और फर्म कीमत स्वीकारण करती है। तो ये इंट्रो हमने फर्स्ट वीडियो में करा था। आज हम उसके आगे वीडियो कंटिन्यू करेंगे। आज हम पढ़ेंगे बाजार संतुलन। बाजार की वह वह अवस्था है जिसमें बाजार मांग और बाजार पूर्ति बराबर होते हैं। बाजार में अतिरिक्त मांग या अतिरिक्त पूर्ति की स्थिति का अभाव होता है। बाजार संतुलन की स्थिति तब होती है जब बाजार की मांग और बाजार की पूर्ति दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं, बोथ आर इक्वल. इसमें अतिरिक्त मांग या अतिरिक्त पूर्ति की स्थिति मार्केट में होती ही नहीं है। अब मैं आपको बाजार संतुलन एक डायग्राम की हेल्प से समझाऊंगी। देखिए, ये आपकी एक्स एक्सिस है and that is your Y axis, right. Demand curve downward sloping होता है and supply curve upward sloping होता है। मार्केट इक्विलिब्रियम कब होगा? जहाँ पे demand curve and supply curve एक दूसरे के इक्वल होंगे, जहाँ पे दोनों इंटरसेक्ट करेंगे। That is your equilibrium point. ये क्या कहलाएगा? संतुलन बिंदु। इसको हम ई लिख देते हैं। ये हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट है, संतुलन बिंदु है। ये वो बिंदु होता है जहाँ पे market demand and market supply equal होती है, राइट। ये हो गया, ये आपका हो गया पी और ये हो गया क्यू। ये क्या है? इक्विलिब्रियम क्वांटिटी। ये क्या है? इक्विलिब्रियम प्राइस। तो पी है हमारा संतुलन कीमत, क्यू है संतुलन क्वांटिटी। कैसे डिटरमाइन हुआ? मार्केट के डिमांड कर्व और मार्केट के सप्लाई कर्व दोनों जहाँ पे इंटरसेक्ट हुए वो हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट डिसाइड हुआ और इससे हमारा निकला इक्विलिब्रियम प्राइस और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी। इस पॉइंट से हमें मार्केट का प्रिवेलिंग क्वांटिटी और प्राइस मिल गया। अब देखिए बच्चे, इसमें हमें एक सिचुएशन देखने के लिए मिल रही है।
ये वाला जो एरिया है, this one, अगर आप यहाँ नोटिस करोगे डिमांड हमारी यहाँ पे है, सप्लाई कर्व अगर हम देखें तो ये यहाँ पे है। ये वो सिचुएशन है जहाँ पे पूर्ति अधिक सिचुएशन अराइज होती है, मतलब एक्सेस सप्लाई हमारे पास देखने को मिलती है।
ये इसका बिल नहीं बनवाया।
देखिए डिमांड यहाँ पे है, सप्लाई यहाँ पे है, मतलब मार्केट में सप्लाई, अधिक सप्लाई की स्थिति हो सकती है। There is a situation of excess supply in market, right. अब आप ये वाला पोर्शन देखिए, सप्लाई यहाँ है, डिमांड यहाँ है। अगर आप इन दोनों पॉइंट्स पे देखोगे तो मार्केट में डिमांड ज़्यादा है इन कंपैरिजन टू सप्लाई। तो ये कौन सी सिचुएशन, कौन सी स्थिति उत्पन्न होगी? मांग अधिक है, मतलब मांग अधिक है, it means excess demand. इतनी चीज़ क्लियर हुई आपको? अब इस ग्राफ को, इस डायग्राम को देखने से हमें ये पता चला कि मार्केट प्राइस कैसे डिटरमाइन होगा, इक्विलिब्रियम लेवल से डिटरमाइन होगा। मार्केट डिमांड और मार्केट सप्लाई ये दोनों ही डिसाइड करती हैं कि मार्केट प्राइस क्या होगा। जहाँ पे दोनों इंटरसेक्ट होती हैं, जहाँ पे दोनों मिलती हैं, वहाँ पे प्राइस डिटरमाइन होता है। और डिमांड कर्व या सप्लाई कर्व में कोई भी चेंज आने से इक्विलिब्रियम प्राइस पे चेंज आ सकता है। अब आगे हम इसी को कंटिन्यू करके ये बदलाव देखते हैं। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ पूर्ति में वृद्धि के कारण संतुलन कीमत और संतुलन मात्रा पे क्या-क्या प्रभाव पड़ सकते हैं। मतलब अगर मैं मार्केट में सप्लाई बढ़ा दूँ तो इक्विलिब्रियम प्राइस पे क्या असर पड़ेगा और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी पे क्या असर पड़ेगा। अभी तक हमने यही सीखा, डिमांड कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है और सप्लाई कर्व अपवर्ड स्लोपिंग होता है, और जहाँ पे दोनों इंटरसेक्ट करते हैं वो हमारा निकलता है इक्विलिब्रियम प्राइस और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी। ये तो अब तक की पढ़ी हुई चीज़ें थी। अब हमने क्या करा, मार्केट में पूर्ति की वृद्धि कर दी, सप्लाई हमने बढ़ा दी, सप्लाई कर्व राइटवर्ड शिफ्ट हो गया, supply curve shifts to rightward. उससे क्या हुआ, जब हमने सप्लाई कर्व राइटवर्ड शिफ्ट किया तो न्यू इक्विलिब्रियम पॉइंट डिसाइड हो गया। पहले संतुलन बिंदु ई था और अब संतुलन बिंदु हो गया ई वन, राइट। जब ई वन संतुलन बिंदु हो गया तो प्राइस पे भी असर पड़ा और क्वांटिटी पे भी असर पड़ा। प्राइस हो गया पी वन, क्वांटिटी हो गई क्यू वन। अब पी वन आपका नया इक्विलिब्रियम प्राइस है और क्यू वन आपका न्यू इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है। अब इस ग्राफ को देखने से क्या पता चल रहा है, इस डायग्राम को देखने से हमें क्या पता चल रहा है?
देखिए equilibrium point so equilibrium price कम हो गया। पहले ये प्राइस था, अब प्राइस कम हो गया। प्राइस कम होने से क्या असर हुआ? क्वांटिटी बढ़ गई। In short it can be concluded that अगर हम मार्केट में सप्लाई बढ़ाएँगे तो हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा टुवर्ड्स राइटवर्ड, खिसक जाएगा, प्राइस कम हो जाएगा और क्वांटिटी बढ़ जाएगी। अब जो जो मैंने आपको पॉइंट्स बताए थे, अब मैं उन सभी को रिपीट करती हूँ। पूर्ति में वृद्धि होने पर पूर्ति वक्र दाईं ओर खिसकता है और नया पूर्ति वक्र एस वन एस वन बनता है, राइट। सेकंड पॉइंट, आपका जो प्राइस होगा, संतुलन कीमत होगा, वो P से कम होकर P1 पे पहुंच जाएगी और नई संतुलन मात्रा Q से बढ़कर Q1 पे पहुंच जाएगी और संतुलन बिंदु E से E1 की ओर खिसक जाएगा। अब हम प्रैक्टिकल सिचुएशन देखते हैं। यदि किसी मार्केट में हम किसी भी वस्तु की सप्लाई बहुत ज़्यादा कर दें, उस मार्केट में हम सामान बहुत ज़्यादा कर दें, तो उस स्थिति में क्या होगा? कंपटीशन बढ़ जाएगा मार्केट में। उत्पादकों में अपना उत्पाद बेचने हेतु प्रतियोगिता होती है, कंपटीशन बढ़ जाएगा मार्केट में। जब कंपटीशन बढ़ जाएगा तो क्या होगा? उत्पादक अपने उत्पाद की कीमत में कमी करेगा, राइट। हर कोई चाहेगा उसका प्रोडक्ट मार्केट में सेल हो, तो वो अपनी कीमत कम करेगा और अपना, क्योंकि उसका अपना जो स्टॉक है वो बढ़ गया है, अब स्टॉक को क्लियर करने के लिए वो प्राइस कम करेगा। देखो सप्लाई मार्केट में बढ़ी, अब वो प्राइस कम करेगा अपने स्टॉक क्लियर करने के लिए। जैसे ही प्राइस कम करेगा, हम लोग क्या करेंगे? हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा सामान खरीदना शुरू कर देंगे और इक्विलिब्रियम पॉइंट डिटरमाइन हो जाएगा। किसी भी स्टूडेंट को अगर इस वीडियो में कोई डाउट हो तो वो मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.